और चलिए बुलिटिन के शुरुआत करते हैं बड़ी खबर के साथ बड़ी खबर है भिलाई से भिलाई के जोनल मार्केट में लगी आग बड़ी खबर आपको बता रहे हैं भिलाई से जोनल मार्केट में आग लगी है मकान दुकान में रखा लाखों का समान इस आग में खाक हो गया HDRF की टीम ने दो घंटे में आग पर काबू पा लिया है घटना के दौरान भिलाई नगर्थाना की टीम भी मौजुद रही वहीं आग लगने का कारण अभी तक अग्यात है बड़ी खबर आपको भिलाई से बता रहे हैं कल रात भिलाई में आग लगने की वज़े से लाखों का समान जलकर खाक हो गया अभी तक आग लगने का कारण अग्यात है भिलाई से एक खबर है बिलाई के जोनल मार्केट में आग लगी थी और कल रात के आग लगी थी हलाकि आग पर दो घंटे के अंदर ही बचाओ कर्मियों ने काबू पा लिया इस खबर पर अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे सहियों की सुबोध तीवारी जुड़ गया है सुबोध बिलाई के जोनल मार्केट में आग से काफी नुकसान हुआ है क्या जानकारी है अनकुल शी बड़ी बात है बित्ती रात लगभग दो बजे के आसपास बिलाए के सिटटेन से जोनल मार्केट के एक दुकान में जबदस आग लग जाती है यह मकान और दुकान लगभग एक हाथ है वहाँ दुकान चलाने वाले भी साथ की पीचे तरफ में मकान में रहते है इसे दुरा आधी रात को अग्यास काड़नों से उनके घर में आग लग जाती है और घर में रखे सारे समान जलकर खाक हो जाते हैं और जिस दिवान में आग लगी थी बताया जा रहा है कि उस दिवान के अंदर लाखों रुपए के बंडल रखे हुए थे नगत बंडल रखे थे वह भी लगबग आजे से जादा आग की चप्रेट में आग आग एते बड़ी और बताया जा रहा है कि जब SDRS के टीम पहुंची तो आजपास के दुकानों दिन आग लगने की गुंजाइच संभावना बनते दिख रहे थी लगा सतकाल दो टैंक पानी डालकर आग पर काबू पाया गया इस दोरान विलाईना कर साना पुलिस में मौजूद थ कि जो कंजक्शन है वहाँ पर आजपास चिपके हुए मकान है उस वज़ा से भी एक बड़ी आग लग सकती थी लेकिन SDRS के टीम ने आग पर काबू पालिया है और लाखों रुपए के लुक्सान होने के बाद बैपारी की बताई जा लिए है सुबध जो आग लगने की वज़स से जो बंडल जले हैं नोटों के उसको लेकर क्या कुछ ख़बर सामने आई किस तरह की मतलब पैसे थे एक बड़ी बात हैं कुछी जिस तरीके से विलाईनेगर पुलिस मौके में मौजूद थी और दोरान जब दीवान में जहां आग लगा था जिसमें नोटों के बंडल रखे थे उसके बारे में पता साजी करने में पुलिस लगी हुई है पता जा रहा है लाको रुपए की गड़्टे पांसो रुपए के शप्री में उसमें रखे हुई थी आदे ज़्यादा गड़्टियां दलकर खाग होई हैं अभी पिज़ाल पता साजी की जा रही है कि आखिर ये इस वैपारे के पास इसके अपने वैपार से कमाए हुए पैशे थे या कहीं किसी दूसरे गहर करनोने परिकों से कमाए हुए पैशे थे इस बास में इस बास की जांच परताल के लिए विलाइक लगी हुई है जे सुबोध शुक्रे आपका तमाम जानकारी के लिए तो के बंडल मिले हैं जो की काफी कुछ जल गए हैं मकान और दुकान में लाखों का नुक्सान हुआ है